हलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज संडे है और आज फिश खाने का मूर है, हम फिश लेने के लिए निकलते हैं, और आज मैं आपको अपने साथ लेकर जाऊंगी और जैसे ही मैं गाड़ी में बैठी, और गाड़ी स्टार्ट हुई, तो सामने पिकॉक को देख लिया मेरा तो दिन ही बन गया, अरे एक नहीं, दो-दो पिकॉक साथ में, मेरे तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा ये शायद फीमेल पिकॉक है, याने पिहेन है, ये पिहेन हो या पिकॉक हो, ये जो भी कुछ है, जो मैंने देख लिया है, उससे मैं तो बहुत खुश हो गई हूँ ओ माई गॉड, देखो, दोनों कैसे साथ में चल रहे है, मुझे इस चीज़ की खुशी हो रही है, कि ये मेरे घर के आसपास में ही है, और आज मैंने फर्स टाइम इने देखा है, वाउ, I am so happy चलो, हम आगे बढ़कर अभी फर्स्ट ब्रेकफास्ट करेंगे, और वो भी मेरे फेवरेट एक साउथ इंडियन होटेल है, उसमें जाकर करेंगे ये रहा मेरा साउथ इंडियन पेपर दोसा, जो मुझे बहुत पसंद है, और यहां मिलता भी बहुत अच्छा है चलो, आजाओ मेरे साथ, हम मिलकर ब्रेकफास्ट करेंगे, और गर्मा गरम ब्रेकफास्ट के बाद, हम फिल्टर कॉफी का मजा लेंगे यहां कॉफी भी बहुत अच्छे मिलती है चलो, ब्रेकफास्ट करके हम आगे की और जाएंगे वाव, यह सनफलॉर पूरे डिवाइडर के बीच बहुत मस्थ लगाया है देखिए, पूरे लाइन में कितना मस्थ लग रहा है और उपर ब्लू स्काई वाव, वेरी नाइस चलो, देखते, देखते हम बजार में पहुंची गए और यह में पहुंच गई फिश मार्केट यह रहा ड्राइ फिश इसे इमराठी में सुकट कहते है और यह रहा हमारा में फिश मार्केट यहाँ पे आपको सब तरह की फिश दिखेगी जो भी फिश आप चाहे यहाँ पे मिल जाती है यह देखे लॉब्स्टर है बहुत सारों के तो नाम भी मुझे पता नहीं है यह भी क्रैब्स है लेकिन अलग-अलग टाइप के रहते हैं क्रैब्स यह रहा बड़ा वला क्रैब इस दुकानदार को जब पता चला मैं वीडियो कर रही हूँ तो वो सामने बड़ा क्रैब लेके खड़ा हो गया और बता रहा है यह भी वीडियो आप उतारो और मेरे हाथ में एक लंबा चोड़ा लॉब्स्टर थमा दिया और बता रहा है कि यह ऐसे पकड़ो इसे ऐसे पकड़ते है हर पूरे वीडियो उसने उतारने लगाई फिश लेते वक्त मैं दुकानदार जो देगा वो बिल्कुल नहीं लेती हूँ पहले मैं चेक करती हूँ यह फ्रेश है या नहीं अगर फ्रेश हुआ तो ही लेती हूँ फेंस रहता है वहाँ पे दबाना है अगर लाल वाटर है तो वो फ्रेश नहीं है अगर वाइट वाटर निकलता है तो ही यह देखो वाइट निकला है तो मैंने एक ले लिया दूसरे में देखा, तो देखो लाल आ रहा है, तो मैंने छोड़ दिया, मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि उसमें वो जो स्मेल है, उससे मेरे घर में कोई फिश नहीं खाता है, अगर एक निकला तो मैं एक लेकर जाओंगी, लेकिन उतना ही लूँगी, अगर वो फ्रेश है त तो, वैसे मैने दो निकाले वाइट बॉर्टर वाले, देखिए, यहां पधर, बस अभी मैं यसे कटिंग को देखर, देखिए, कितना अच्छा कटिंग कर रहा है, यहां पर मैंने तीन बांगड़े लिए हैं इसे माइक्रेल भी कहते हैं इसके मैं कटलेट्स बनाऊंगी उसका वीडियो आपको ज़रूर दिखाऊंगी मैंने जो फीश ली है वो मैं इस डब्बे में नीचे आइस रखकर उसके उपर भी आइस लगा कर फिर अपने साथ लेक जाओंगी यह फीश लेके मैं तुरंद घर नहीं जाने वाली हूं इसके लिए मैंने इसके आगे पीछे से आइस लगाया है फीश के साथ साथ मुझे सबजियां और फुरूट्स भी लेकर जाने हैं तो यह सब काम करते करते मेरा और ज्यादा वक्त चला जाएगा उसमें अपनी फीश खराब नहीं होनी चाहिए इसके लिए मैं इस तरह से हमेशा फीश लेकर जाती हूं चलो अभी सबजी मुझे एक-एक करके चुन के लेनी है यहां पर मुझे मेरे हजबन को जो पसंद है वो वाली सबजी मिली है वाल मैंने उसे दिखाया देखो मुझे मिली ह वो तो खुश हो गए एकडम अब मैं सालाइड वाली सबजी ले रही हूँ यह है लेट्यूस लेट्यूस और कौन लिये है मैंने जो लेट्यूस मझे बहुत पसंद है चलो यह भी सबजी हो गई चलो आप वक्त है फुरूट्स लेने का रस्ते में एक जगह पर अच्छे फुरूट्स का शॉप है मैं हमेशा यहीं से fruits लेती हूँ यहां fresh और अच्छे test वाले fruits मिलते है हमें जो जो पसंद है वो fruits हमने ले लिये है चलो fruits, vegetables and fish सब लेके हो चुका है अब हम घर जाएंगे घर पर आते ही मैंने तुरंद fish को साफ कर लिया है साफ करके धो लिया है अब मैं उसे marinate करूँगी और अलग-अलग container में रखकर freezer में डाल दूँगी जो fish मुझे अभी करना है उसे भी मैं थोड़ी देर के लिए dessert में रखूँगी अभी आज के लिए मैं poplet fry और poplet की fish curry बनाऊंगी यह मैंने YouTube पे पहले ही इसकी recipe डाली हुई है आप यह देख सकते हो यह मैं अलग-अलग डिब्बे में इसलिए रखती हूँ ताकि एक time में सिर्फ एकी डब्बा निकालके उसकी fish में बनाती हूँ ताकि बार-बार डब्बा अंदर बाहर ना हो जाए एकी डब्बे में रखकर बार-बार defrost करके हम वापस वो fish अगर freeze में रख रहे हैं तो वो खराब हो सकती है इसलिए देखिए यह curry वाली और fry वाली एक डब्बे में मैंने रख दी है अब एकी डब्बा एक बार में निकलेगा और वो मैं कर दूँगी और दूसरा और तीसरा ऐसे दो-तीन टाइम के लिए मैं अलग-अलग डिब्बे में वो बन करके रख दूँगी यह देखो freezer में मैंने यह डार दिया है दिखिए तेल का डब्बा दिख रहा है आपको पूरा तेल निकाल लिया है मैंने थोड़ा भी मैंने उसमें बाकी नहीं रहने दिया है आपको शायद हसी आएगी लेकिन मैं ऐसी ही हूँ मैं वेस्ट नहीं जाने देती चलो खाने के लिए तो ज़्यादा ही लेट हो जाएगा मेरी नेशन के तुरंद बाद मैंने फटाफट खाने की तैयारी कर ली थी ताकि खाने में लेट न हो जाए एक तरफ मैंने फिश फ्राइ के लिए रख दिया एक तरफ मैंने फिश करी भी बना ली है चावल भी हो चुका है अभी fish fry करते करते मैं side में चपाती बना लूगी ये slow to medium gas पे मेरा fish fry हो रहा है तब तक मेरी चपाती complete हो जाएगी एक घंटे के अंदर ही मेरा पूरा खाना ready हो चुका है चलो, तो खाना हम serve करते हैं दिखिए, यहाँ पे क्या-क्या बना है fish curry, prawns fry, poplet fry और चपाती और उसके साथ थोड़ा चावल ये मैं आपको दिखाने के लिए serve कर रही हूँ चावल तो वैसे हम बाद में लेते हैं गरम-गरम लेकिन सिर्फ आपको दिखाने के लिए उतना मैंने serve किया है चलो, आजाओ गरमा-गरम खाना-खाने अब मेरा ये next day, दुसरे दिन का वीडियो है मैंने जो तीन माइक्रेल लिये थे बांगडा याने के बांगडे के जो तीन पीस लिये थे उसका मैं cutlet बना रही हूँ उसका recording चालू है और recording आपको दिखा रही हूँ मैं ऐसे record करती हूँ, मेरा stand इस तरह की चन पे लगता है और recording चालू रहती है ये जो मैंने cutlet बनाए थे बहुत ही tasty बने थे घर में तो सबको पसंद आए जब ये मैं cutlet का वीडियो अपलोड करूँगी तब आप ये जरूर ट्राइ करना जैसे ही ये cutlet fry होने लगे तब इतना अच्छा समय लाने लगा कि मेरी बेटी और मेरे हस्बंड तो जल्दी में ही मांगने लगे मैंने बुला आरे रुको जरा फ्राइ तो हुने दो अगर ये अच्छे से गोल्डन फ्राइ करते है तब ही इसका टेस्ट और दुगना हो जाता है इस तरह तीन बांगड़ा फिश के मैंने यहाँ पे बारा कटलेट बना लिये है आज मैंने फर्स टाइम व्लॉग बनाया है अगर आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करना हाँ, और बेल आइकोन की घंटी दबाना नहीं भूलना बाई फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स टाइम